नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS. इस वक्त देश के केंद्र में नौ ऐसे राज्य हैं जो चर्चा का विषय बने हुए हैं। वजह है आगामी विधानसभा चुनाव। दरअसल आपको बता दें कि राजस्थान, मध्य प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, नागालैंड और त्रिपुरा में विधानसभा चुनाव इसी साल होने वाले हैं। साल 2023 की शुरुआत होते ही चुनावी बिगुल हर एक पार्टी ने फूंक दिया है और अपनी सभी पार्टियों ने अपनी कमर कस ली है कि कैसे भी करके इन चुनावों में जीत हासिल करनी है। और इस वक्त देखा जाए जहां एक तरफ आमने सामने हैं सभी पार्टियां, वहीं दूसरी ही तरफ आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला भी जारी है। और ऐसे में यहाँ पर जो सवाल खड़े हो रहे हैं, अटकलें तेज हो रही हैं, वो सिर्फ और सिर्फ मुख्यमंत्री पद की दावेदारी को लेकर हो रही हैं कि आखिरकार इन नौ राज्यों में आने वाले समय में राज्य में किसकी सरकार बनेगी, इस पर सभी की नजरें टिकी हुई हैं। तो बात करेंगे आज हमारी इस रिपोर्ट में मध्य प्रदेश की सियासत के बारे में। मध्य प्रदेश में जहां एक तरफ मांग उठना शुरू हुई केंद्रीय उड्डयन मंत्री jyotiraditya scindia को लेकर, लेकिन दावे यही किए गए हैं, सूत्रों के मुताबिक यही सामने आया है कि मौजूदा मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan या फिर प्रदेश अध्यक्ष विष्णु दत्त शर्मा के चेहरे पर चुनाव लड़े जा सकते हैं। पीएम नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में ये चुनाव होंगे। लेकिन वहीं दूसरी ही तरफ jyotiraditya scindia ने साफ कर दिया है, जब उनसे पूछा गया कि क्या मुख्यमंत्री पद की दावेदारी के लिए वह आगे होंगे, क्या उनका नाम फाइनल किया जाएगा, तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि हमारे मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan हैं और वह राज्य में सरकार को बखूबी चला रहे हैं। तो देखा जाए तो यहाँ पर shivraj singh chauhan के इस पद को काफी ज्यादा सम्मानित तरीके से वह यहाँ पर अपना बयान देते हुए नजर आए हैं। और दूसरी ही तरफ देखा जाए तो यहाँ पर सस्पेंस आज भी बरकरार है कांग्रेस पार्टी पर। राहुल गांधी ने कांग्रेस पार्टी की जीत पर दावा किया है। वहीं दूसरी ही तरफ पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह और प्रदेश अध्यक्ष kamalnath भी एक्टिव हो चुके हैं। दावे यहाँ पर अनेकों किए गए हैं क्योंकि बैनर्स और पोस्टर्स लगना शुरू हो गया और kamalnath को मुख्यमंत्री यहाँ पर बताते हुए नजर आ रही है कांग्रेस पार्टी। ऐसे में देखा जाए तो अब बेहद बड़ी अनाउंसमेंट हो चुकी है। दरअसल आपको बता दें कि यहाँ पर कांग्रेस पार्टी जो कभी भी सीएम फेस को उजागर नहीं करती है, नाम कभी भी वह आगे नहीं रखती है, तो अब देखा जाए तो यहाँ पर ये बात सामने आई है पूर्व अध्यक्ष arun yadav की तरफ से। जब उनसे सवाल पूछे गए तो उन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि ये बात बखूबी जानते हैं सभी कि कांग्रेस पार्टी कभी भी सीएम फेस को उजागर नहीं करती है, चुनाव के बाद ही यहाँ पर चेहरा घोषित किया जाता है। हालांकि अध्यक्ष पद पर सर्वमान्य है kamalnath, और लेकिन यहाँ पर मुख्यमंत्री कौन होगा, कैसे होगा, ये चुनाव के बाद ही तय किया जाएगा।
आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं arun yadav और arun yadav को लेकर यही दावे किए गए कि कहीं ना कहीं दिग्विजय सिंह को वह समर्थन दे रहे हैं, लेकिन दिग्विजय सिंह से जब सवाल पूछे गए तो उन्होंने कहा कि इसकी उन्हें कोई भी जानकारी नहीं है। तो सवाल यहाँ पर हमारा रहेगा हमारे सहयोगी कपिल से कि आखिरकार उनकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है। आप, अ, यहाँ पर कपिल से सवाल लेना चाहेंगे कि आखिरकार वह क्या कुछ कहते हैं। तो कपिल हमारे साथ मौजूद हैं, तो, अ, बहुत बहुत, अ, स्वागत है कपिल आपका।
Thank you.
सबसे पहले आपसे यहाँ पर यही राय रहेगी कि आखिरकार यहाँ पर arun yadav ने जो बयान दिया है तो सियासी मायने निकालना शुरू हो गया है, क्योंकि देखा जाए तो यहाँ पर उनका समर्थन दिग्विजय सिंह के लिए भी देखने को मिल रहा है, kamalnath के लिए भी देखने को मि-, अ, kamalnath के लिए यहाँ पर उन्होंने साफ तौर पर कह दिया है, जैसा कि हमने आपको बताया ही। तो अब यहाँ पर, अ, देखा जाए क्या आपसी मनमुटाव है, क्योंकि kamalnath से उन्होंने यहाँ पर खंडवा लोकसभा को लेकर टिकट मांगा था। आपसी कलह यहाँ पर यही है कि कहीं ना कहीं kamalnath यहाँ पर उन्हें टिकट नहीं दिए थे, इस वजह से यहाँ पर जो आपसी जो कलह है वह बढ़ती जा रही है, जिसको लेकर बीजेपी ने कहा कि कांग्रेस में, अ, सर्कस चल रहा है। तो क्या यहाँ पर आपसी कलह की वजह से उन्होंने ये बयान दिया या फिर वह चाहते ही नहीं हैं कि वह मुख्यमंत्री बने?
देखिए, सर्कस की अगर बात करी जाए तो वो दोनों तरफ ही चल रहा है। हालाँकि बीजेपी की बात करी जाए तो वो बाहर तमाम चीज़ें सामने नहीं आ रही, क्योंकि जिस तरीके से अगर बीजेपी की बात करी जाए तो मध्यप्रदेश में लगभग तीन दावेदार हैं मुख्यमंत्री पद को लेकर। हालाँकि अभी ऐलान नहीं हुआ है कि उसमें आगे कौन रहेगा, वही कांग्रेस में हाल है। लेकिन कांग्रेस में ज़्यादा जो है स्पष्टता नजर आ रही है, क्योंकि पहले भी ये कहा गया था कि राहुल गांधी जो है वो चुनाव प्रचार करेंगे, लेकिन मुख्यमंत्री जो है अगर कांग्रेस हासिल करती है मध्यप्रदेश में एक बड़ी जीत या जीत हासिल करती है तो चेहरा जो है वो kamalnath ही होंगे। इसको लेकर बार बार बयान जो है हमारे सामने आ चुका है। तो ये माना जा सकता है कि तमाम बयानबाजी का दौर चुनाव तक रहेगा, क्योंकि चुनाव जब आते हैं तो इस तरीके की बयानबाजी होती है, हमें देखने को मिलती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि kamalnath ही मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं और वही जब चुनाव जीतेंगे तो मुख्यमंत्री होंगे।
तो आप अगले मुख्यमंत्री के तौर पर मध्यप्रदेश में किसे देखते हैं?
देखिए, अगला जो मुख्यमंत्री कौन होगा इसको कहना जो है वो काफी मुश्किल होगा, क्योंकि अगर सिंधिया की बात करी जाए, भले ही वो दावेदारी में काफी पीछे हैं, लेकिन अंतिम समय में बीजेपी उन्हें आगे कर सकती है। shivraj singh chauhan और kamalnath के बीच में अगर देखें तो टक्कर बराबरी की है, बराबरी की है। एंटी इनकम्बेंसी कहीं ना कहीं नजर आ सकती है, क्योंकि जिस तरीके से shivraj singh chauhan लगातार मुख्यमंत्री पद के तौर पर बने हुए हैं, हालाँकि बीच में पंद्रह महीनों के लिए लगभग जो है kamalnath ने अपनी सरकार बनाई, लेकिन उस दौरान kamalnath ने वो सारे काम करे, उन्हें कहीं ना कहीं अंदेशा था कि हमारी सरकार ना गिर जाए, इसको लेकर उन्होंने तमाम अभी भी वो दावे करते हैं और कहते हैं कि पंद्रह महीने में वो हम पूरा रिपोर्ट कार्ड पेश कर देंगे। तो फिलहाल अगर मुख्यमंत्री पद की बात करी जाए कौन जीतेगा, तो kamalnath का नाम ज्यादा कहीं आगे आता है।
बहुत बहुत शुक्रिया कपिल। अ, जैसा कि यहाँ पर कपिल ने अपनी बात रखी है कि कहीं ना कहीं अगर सिंधिया को अगर आगे कर सकती है बीजेपी तो डेफिनेटली वह मुख्यमंत्री हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर बीजेपी की भी वही रणनीति है कि चेहरा बीजेपी भी उजागर नहीं करने वाली है इस बार, तो ऐसा लगता है राहुल गांधी, अ, कांग्रेस की तरफ से यहाँ पर उतरते हुए नजर आएंगे, उनके चेहरे पर शायद ये चुनाव लड़े जा सकते हैं, क्योंकि, अ, कांग्रेस की तरफ से यही ऐलान हुआ है कि राहुल गांधी के चेहरे पर विधानसभा चुनाव लड़े जाएंगे और, अ, बीजेपी की तरफ से पीएम मोदी के चेहरे पर। अब देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार मध्यप्रदेश में अगले दस महीने के बाद जो विधानसभा चुनाव होंगे तो मुख्यमंत्री कौन बन सकता है। आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है इस पर, ये आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए हम चलते हैं, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।